हेलो बच्चों, चलिए शुरू करते हैं winds, storms and cyclones chapter का लास्ट पार्ट। अभी तक हमने देखा कि समुद्री हवाएं मानसून लाती हैं और मानसून बारिश। हमारे देश में ज़्यादातर किसान खेती के लिए बारिश पर निर्भर रहते हैं और समय पर मानसून का आना सभी किसानों के लिए वरदान है। पर बच्चों, हमेशा ये हवाएं वरदान नहीं होती, कई बार इनसे बड़े नुकसान भी होते हैं। जब ये हवाएं तूफान में बदल जाती हैं तो बड़ी हानि कर सकती हैं, जैसे 1999 में उड़ीसा में आया चक्रवाती तूफान। यह तूफान उत्तर हिंद महासागर का सबसे शक्तिशाली चक्रवाती तूफान था। यह तूफान अक्टूबर 24 को एक उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में विकसित हुआ, यानी इक्वेटर के आसपास का इलाका। इक्वेटर मतलब भूमध्य रेखा। अगले दिन गर्म समुद्र के पानी पर से गुजरते हुए यह एक उष्णकटिबंधीय चक्रवाती तूफान बना। एक दिन के अंदर यह तूफान एक सामान्य चक्रवात से एक बेहद शक्तिशाली चक्रवाती तूफान में विकसित हो गया। जमीन पर आने के बाद इसका प्रभाव कम होने लगा और यह तूफान शक्तिहीन होकर एक मामूली तूफान बन गया और जल्द ही नष्ट हो गया। इस तूफान ने घनघोर बारिश की, जिसके कारण कई इलाकों में पानी भर गया। सैकड़ों किलोमीटर के क्षेत्र की फसल बर्बाद हो गई। लगभग दो लाख पिछहत्तर हजार घरों को क्षति पहुंची, जिसके कारण सोलह लाख लोग बेघर हो गए। लगभग पंद्रह हजार लोग और पच्चीस लाख जानवर मारे गए। इस तूफान के हाल से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हवाएं कितनी भयानक और विनाशकारी हो सकती हैं। चलिए आज समझते हैं कि ये तूफान कैसे आते हैं और तूफान की परिस्थिति में हमें क्या बचाव लेने चाहिए। तो चलिए समझते हैं ये हवाएं कैसे तूफान में बदल जाती हैं और इन तूफानों को हम कई नामों से जानते हैं, जैसे thunderstorms, cyclones, tornadoes, hurricane, typhoon आदि। चलिए आगे इन सभी के पीछे की साइंस को समझते हैं। चलिए सबसे पहले देखते हैं Thunderstorm को। थंडर मने बादलों के गरजने की आवाज और Storm मने तूफान। तो Thunderstorm का मतलब है ऐसा तूफान जिसमें बादलों के गरजने की आवाज भी होती है। तो चलिए पहले देखते हैं थंडर यानी बादलों के गरजने की आवाज को और समझते हैं कि बादल क्यों गरजते हैं। हमने आकाश में बिजली चमकते तो कई बार देखा है। ये कैसे होता है इसका डिटेल हम बड़ी क्लास में पढ़ेंगे, पर यहाँ पर ये समझ लेते हैं कि जब जमीन से गर्म ह्यूमिड यानी नमी वाली हवाएं गर्म होकर ऊपर जाती हैं तो ऊपर ठंड के कारण इन गर्म हवाओं और ठंडे बादलों के बीच रिएक्शन से हीट गर्मी रिलीज होती है, जिसे हम लाइटनिंग बोलते हैं, यानी बिजली चमकना।
लाइटनिंग में लगभग सत्ताईस हजार डिग्री सेल्सियस तक की गर्मी होती है और ये तो हमने पढ़ ही लिया है कि गर्मी से हवा फैलती है। अचानक इतनी गर्मी से लाइटनिंग के आसपास की हवा बहुत तेजी से फैलती है और अपने चारों तरफ की हवा को धकेलती है, जिससे गरजने की आवाज सुनाई देती है, जिसे हम थंडर बोलते हैं। ये आवाज हल्की या बहुत तेज भी हो सकती है। चलिए अब देखते हैं Storm को। Storm, जिसे हम आम भाषा में तूफान भी बोलते हैं। High speed winds of unusual force and direction often accompanied by rain, snow, hail or flying sand or dust is called a storm. Means अत्यधिक दबाव और अनिश्चित दिशा की तेज हवाएं जिनके साथ बारिश, बर्फ, ओले और धूल उड़ती हो, उसे हम Storm यानी तूफान बोलते हैं। तो Thunderstorm होता है ऐसा तूफान जिसमें लाइटनिंग और तेज बादलों के गर्जन यानी थंडर भी हो। चलिए देखते हैं कि Thunderstorm में हमें कैसे सुरक्षित रहना चाहिए। सबसे पहले किसी ऐसे पेड़ के नीचे खड़े न हों जो दूर-दूर तक अकेला हो। ज्यादातर बिजली ऐसे पेड़ पर ही गिरती है। दूसरा, यदि आप जंगल में हों तो किसी छोटे पेड़ के नीचे खड़े हों। ऐसे छाते का इस्तेमाल न करें जिसका हैंडल मेटल का हो। खिड़की के पास न बैठें। टीन की छत के नीचे खड़े न हों। किसी कार या बस में आप सुरक्षित रह सकते हैं। यदि आप पानी में हैं तो तुरंत बाहर निकल जाएं और किसी बिल्डिंग में चले जाएं। चलिए अब देखते हैं cyclones को। Cyclone एक प्रकार का घूमता हुआ Storm है जिसमें गर्म हवाओं के ऊपर उठने की वजह से नीचे कम दबाव का क्षेत्र बन जाता है और आसपास की हवा तेजी से वहां आने लगती है। Cyclone के बीच का एरिया आसपास की तुलना में शांत होता है और उसे आई बोलते हैं, जैसा आप पिक्चर में देख सकते हैं। Cyclone की शुरुआत ज्यादातर ट्रॉपिकल रीजन यानी उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में समुद्र से शुरू होते हैं। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों मतलब वो इलाका जो इक्वेटर लाइन के पास है और पृथ्वी पर सबसे गर्म होता है, और cyclone को दुनिया में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। जापान के पास के इलाकों में इसे Typhoon बोलते हैं। भारत में इन्हें चक्रवाती तूफान या cyclones बोलते हैं और अमेरिका में इन्हें हरिकेन के नाम से जानते हैं। Cyclone की शुरुआत ज्यादातर ट्रॉपिकल रीजन में समुद्र से होती है। समुद्र के ऊपर की हवा कन्वेक्शन की वजह से गर्म होकर हल्की हो जाती है और ऊपर उठने लगती है। हवा के ऊपर जाने से वहां कम दबाव यानी लो प्रेशर एरिया बन जाता है, जिससे आसपास की हवा तेजी से वहां आने लगती है और जल्द ही गर्म होकर ऊपर उड़ने लगती है।
ये गर्म हवा ऊपर जाकर ठंडी हो जाती है, जिससे गर्म हवा में वाष्प पानी की बूंदों में बदल जाता है और बड़ी बूंदें बारिश या ओले या बर्फ के रूप में नीचे गिरने लगती हैं। नीचे गिरती बूंदें ऊपर आती गर्म हवा से टकराती हैं, जिसके कारण लाइटनिंग होती है। लाइटनिंग यानी बिजली। इसकी वजह से आसपास की हवा और गर्म हो जाती है और ऊपर उड़ने लगती है, जिससे लो प्रेशर एरिया क्रिएट होता रहता है और ज्यादा वाष्प ऊपर पहुँचती रहती है, जिससे ज्यादा बारिश नीचे की तरफ गिरने लगती है और लाइटनिंग क्रिएट होती है। ये प्रोसेस ऐसे ही चलता रहता है। बादलों के बीच के लो प्रेशर एरिया को आई ऑफ cyclone बोलते हैं। लो प्रेशर एरिया यानी आई की तरफ सब दिशाओं से हवा आने लगती है और उसके चारों तरफ घूमने लगती है, जिससे चक्रवात यानी cyclone बनता है। जब तक cyclone समुद्र के ऊपर रहता है, cyclone को वाष्प मिलता रहता है, पर जब वह जमीन पर आता है तो वाष्प मिलना बंद हो जाता है और cyclone धीरे-धीरे खत्म हो जाता है। DESTRUCTION CAUSED BY CYCLONE. चलिए देखते हैं cyclone से क्या हानि होती है। तेज हवाएँ पेड़ों को और बिजली टेलीफोन के खंभों को उखाड़ देती हैं। cyclone की तेज हवाएँ समुद्र के पानी को तटीय इलाकों में ले आता है, जिससे घर टूट जाते हैं और सड़कों और रेल की पटरियों को नुकसान होता है। समुद्र के पानी और cyclone के बाद बारिश से बाढ़ जैसी स्थिति आ जाती है। बाढ़ का पानी cyclone पीड़ित जगहों पर फसलों को तबाह कर देता है। बाढ़ का पानी पीने के पानी को प्रदूषित कर देता है, जिससे पीड़ित इलाकों में पानी से होने वाली बीमारियाँ उत्पन्न हो जाती हैं, जैसे typhoid. SAFETY ACTIONS FOR PEOPLES यानी आम जनता को cyclone से बचने के लिए किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। फर्स्ट, गवर्नमेंट की चेतावनियों और सूचनाओं को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। सेकेंड, घरों में ज़रूरी सामान के लिए उचित व्यवस्था पहले से कर लेनी चाहिए और पालतू पशुओं को किसी सुरक्षित स्थान पर पहुँचा देना चाहिए। थर्ड, सभी ज़रूरी टेलीफोन नंबर्स को नोट कर लेना चाहिए, जैसे पुलिस, फायर ब्रिगेड, हॉस्पिटल आदि। फोर्थ, जैसा हमने पढ़ा, बाढ़ के कारण पीने का पानी दूषित हो जाता है, तो पीने का पानी पहले से स्टोर करके रख लें। SAFETY ACTIONS POST CYCLONE. Cyclone के बाद सुरक्षा के क्या कदम उठाने चाहिए?
फर्स्ट, नल, हैंडपंप और नदी तालाबों का पानी नहीं पीना चाहिए, केवल अपना स्टोर किया हुआ पानी ही पीना चाहिए। सेकंड, बिजली के स्विचेस और रास्तों पर गिरे हुए बिजली की तारों को नहीं छूना चाहिए। थर्ड, टूटी हुई इमारतों के अंदर और बाढ़ के पानी में नहीं जाना चाहिए। फोर्थ, बिना कारण घरों से बाहर नहीं निकलना चाहिए। नेक्स्ट, रेडियो और मोबाइल पर लोकल न्यूज़ को सुनते रहना चाहिए। नेक्स्ट, बचाव दल की बातों को मानना चाहिए और पड़ोसियों की मदद करनी चाहिए। आज से 50 साल पहले तूफानों का पता लगाना मुश्किल था, पर अब टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई है, जिससे cyclone से 24 से 48 घंटे पहले ही cyclones का पता लग जाता है। आप जो फोटो देख रहे हैं वह पिक्चर सैटेलाइट से ली गई है। आज हिंदुस्तान के अपने सैटेलाइट 24 घंटे मौसम पर नजर रखे रहते हैं और किसी भी सूचना को टीवी, रेडियो, मोबाइल की मदद से मिनटों में लोगों तक पहुंचा सकते हैं। मौसम विभाग भी ऐसी जानकारियों को एसएमएस से या मोबाइल ऐप्स के जरिए लोगों तक पहुंचाता रहता है। आज इन टेक्नोलॉजीज की वजह से पहले के मुकाबले जान और माल की कम हानि होती है। Tornado, जिसे हम हिंदी में बवंडर भी बोलते हैं, दरअसल ये cyclones का ही एक रूप है। कुछ cyclones कभी-कभी Tornado में परिवर्तित हो जाते हैं। जैसा आप तस्वीर में देख रहे हैं, tornado is a dark funnel shaped cloud that reaches from the sky to the ground. मतलब Tornado कीप की आकार का बादल होता है जो तेजी से घूमता हुआ ऊपर बादलों को और नीचे जमीन को छूता रहता है। हमारे देश में Tornado कम ही देखे जाते हैं। ज्यादातर Tornado कमजोर ही होते हैं और ज्यादा नुकसान नहीं करते, पर कभी ये 300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड तक भी पहुंच जाते हैं। भारत में कोस्ट लाइंस यानी तटीय इलाकों में cyclones का खतरा है, ज्यादातर पूर्वी तटीय इलाके यानी उड़ीसा की तरफ के इलाकों में। Tornado से बचने के लिए किसी ऐसे कमरे में चले जाना चाहिए जो जमीन के नीचे हो और जहां कोई विंडो न हो। यदि ऐसा न हो तो किसी भी कमरे में खिड़की दरवाजे बंद कर लें और Tornado खत्म होने तक किसी टेबल के नीचे सर नीचे करके घुटने मोड़कर बैठ जाएं, जैसा आप पिक्चर में देख सकते हैं। आज का चैप्टर बच्चों खत्म करने से पहले चलिए देखते हैं एनीमोमीटर। ये एक कप एनीमोमीटर है जिससे विंड की स्पीड नापते हैं। मौसम विभाग हर शहर में कई जगहों पर एनीमोमीटर्स इंस्टॉल करता है, जिससे विंड की स्पीड को अलग-अलग टाइम पर नापा जा सकता है। चलिए बच्चों, तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thank you.